पुर्णानक देव यूनिवस्टी अमरित सर इंडिया दी सिर्फ जही यूनिवस्टी है जिस विच नॉर्मलाज़ेशन दी प्रोसेस बिट्वीन ए थ्यूरी पेपर एंड इंटर्नल असेस्मेंट इन बी एड अप्लाई किती जान दी है एक क्यों अप्लाई किती जान दी है जहां रिष्टेदारिया निकलां दी है हन उना दे वद्व माक्स लग जान दे हन नॉर्मली जड़ा इंडियान क्रप्ट सिस्टम है एड्यूकेशन दा ओदे विच अपने प्राइवेट कॉलेज विच अड्मीशन उवदान ले एस हो किता जान दा है किसी असेस्मेंट ख चाट जीए केसा ऐसी के जिस विच बच्चा एक को एते मैं लिख लिया थीरी पेपर हाना थीयुरी पेपर कोई भी है तिन के न्टेदा है जहां ओ डेड़ के अंटेदा है एद के ते एंटे हैं इंटर्ड नाल असेस्मेंट इभ दता मैं सिर्व थीरी पेपर विच हो हुदा किसी पहला की हुदा सी के एक बच्चे ने 50% मार्क्स ले हुए है ओके ओधी इंटर्नल असेस्मेंट नबबे परसंट लगी हुई है अच्छे बच्चे ने लागत हो जांदी है युनिवर्सल फिनामेना है हर कॉलेच पॉसिबिलिटी है युमन है टीचर प्रमात्मा नहीं है हां तो अदिनलो मच बैटर है एकल हो सक दी है तो थियोरी ते इंटर्नल असेस्मेंट इदना वी हुदा सी के जड़ा अच्छा बच्चा सी इसनों मैं रेड कलर ना लिख लगा है ये इंजस्टिस हो रहा है थियोरी विच बच्चा है हो मन लो 75 परसेंट लेके गया है तो यह ओस्दी इंटर्नल असेस्मेंट जड़ी है ओ 55 लग रही है जहां 60 लग रही है बतला बहुत कट लग रही है इस इंजस्टिस तो मेरी ख्याल चे अमित कॉट सर जड़े कॉडिनेटर ने उना नहीं ही अप्लाई कीता है बड़ा सब्सक्राइब करने चाहिए और मैं अप्रीशेट कर दाएं इस प्रैक्टिस नो क्योंकि तुसी इस इंजस्टिस नो खत्म करने कोशिश कीती है यह विच्च हों की है कि मैं येलो कलर कर लिया कि जह वी परसेंट दा डिफरेंस है वी परसेंट जां इस तो वाद दा डिफ दा डिफरेंस है इत मीज यह तुसी सारा साल बच्चे नो अब्जर्व कीता है तुसी ए जोड़ा एनी एक्स्टीम दा डिफरेंस नहीं तो अडिते हो दी परफॉर्मेंस ची हो सकता फिर भी यूनिवस्टी ने वी परसेंट दा असलता है ओकी है कि जेकर बच्चे दी थि इंटर्नल असेस्मेंट दा गैप जीड़ा है गैप ओवी परसेंट जाएंस तो ज्यादा है तो यूनिवस्टी हैस राइट टू नॉर्मलाइज नॉर्मलाइज और लड़ी सॉफ्टवेर है होन फॉर एक्जांपल इस के स्विच पहला है जीड़ा पहले जुगा जुगा पहले जोने हैं सो तो अडे नॉर्मलाइजेशन वेच की होना है कि 50% थियूरी है एक कटके 50% तो अडे असेस्मेंट लग जाएगी यह थे नुकसान किना होया नैचली जी तो कटे जाने मिनिमम वी परसेंट कटे जाने यह जिनने बाद लगए होया थे 40% बाद लगए है को कटे जाने डरना नहीं है समझना है मैं अगे जाके सारा केस समझा नहां किस तरह तुसी की करना है तो अडरोल की है नॉर्मलाइजेशन वेच एथे जे कर एथे वी प्रसेंट दा फरक है पच्विन जाते हो ना वाई ए मनलो एनने माक्स लगए होई है तो यह है केस इस बच्चे दी इंटर्नल असेस्मेंट क्योंकि इनने थियूरी चो इनना गेन कर लिया है इस दे इंटर्नल असेस्मेंट जे 55 लगी सी 75 लग जाएगी सो फार्मूल लगी है तो उन्हों मेरे खाल समझ आ गया हुएगा हुन आप पिछले तुसी की करना है तुसी कोशिश करने हैं सेंट्रल आइडिया एदा की है कि थियूरी पेपर अपने इंप्रूफ करो और टीचर नो दसो शे महीं नहां दे विच के तुसी किते स्टेंड कर देओ नौर्मली तुसी किन्ने मार्ट ला सकते हुए टीचर नो अंदाजा है इंटर्टीचर हर साल लांदेने उन खरी हो गया ऑके होने दे विच की है के एप्र है एदे विचों ए ठारा ठारान असेस्मेंट के नहीं है और ऑर यह बिलोव एवरेज सेंट्पेश चोंए 18 18 18 18 18 18 रखी गई है पंजाब युनिवस्टी पर ट्याला युनिवस्टी चे एता नो देखनों कदे भी नहीं मिलेगा और यह बिलो एवरेज है जब पूर है जहां बिल्कुल नो मन्या जा रहे है कि पास हो जाएगा है सो की होया पेपरदे वेच व्यूँच वस्ट चांसा लिए विच सब तो जाजा है ग減य कर गया हें हैं इस बच्चे नो नुक्सान की होया एकस्ट च्स एक एकीस दस्रिया है हम इस बच्चे ने- 2 टेस्ट नहीं देट यालिटीव ऩविस सब थो नो गल करके दिया वारे सारा कुछ किता है कि यnia क्यों क्यों है कॉलेज़ बारे कोई भी असेस्मेंट नहीं है सेस्यमन जीरो है कि गना अक कर लेगा ओके बाकी confidence है assignment है उस तो भी guess लग जन्दा है so teacher उस तो के तो अड़ा कोई performance ही नहीं कर दे house test नहीं देता उसलिए low rating ही रखी जान दी है कि लोच होईगा हुझे कर यह house test देंदा तो teacher नो पता लग सक्दा सी कि एक टुकट एन्ने marks ले जा सक्दा है जिस तरह 31 वी इना ने ठारा retain रखे हुए है और 41 इट मींज इना दे वी इकी बाई तेई बाई marks तक लग सक्दें तो मैं exact तो अनू एक sheet discuss करांगा कि एन्ने marks ते any internal assessment चाहिए दी है ओ मैं discuss कर देना हां तो इस sheet तोड़ी help कर सक्दी है कि कि मैं मैं इस दे theory paper चे एना प्रफॉर्म कर सक्दा हां और teacher ना discuss करके कि मेरी assessment एदे विच्ची ही रखी जावे इस तो वद ना लगाई जावे तो teacher educator लई और students ली एक परिशानी हो सक्दी है क्योंकि मैं percentage दी गल करके आया हां कि 60% है ते 80% तक दा gap हो सक्दा है मतलब 90 दा चाहिदा है 79 तक दा gap चाहिदा है लेकिन तो अड़े ता अंक आंदेने theory paper चों जेड़े अंक आंदेने ते किन्ने अंक internal assessment दे marks लगने चाहिए हन ए टेबल help करेगा इस टेबल विच teacher educator दी help परेगा तो अड़ी help करेगा तुसी जे अपने teacher educator ना discuss करना चानदे हो के मेरी assessment मैं इत्ते stand करना है मेरे 32 marks सकते मेरी 40 marks सकते मेरी internal assessment उस range विच रवे जे college तो डे positive है ते वी परसेंट उन्नी परसेंट सौरी तक वदाना चांदा है वी परसेंट तक नहीं सोच सकते ते टेबल है इस विच थियोरी दे marks लिखे हैं for example 28 marks past percentage marks हन जेड़े 40% हन 40% marks आं वो 60% तक retain रख सकते ते ओ marks किने बंदे हैं 18 सानु की समझ आई इस टेबल तो के जे theory exam चो सिर्फ past percentage आन तक दी probability है ता ओस नू बच्चे नू maximum ठारा नंबर दिते जा सकते हैं जे कर ओस दे 90 नंबर लगा दे जाने हन ते ओ internal assessment कटके ठारा जड़ी कटके हैं लग पग 14 जा 12 13 इस दे करीब मतलब रह जाएगी ओ 40% रह जाएगी जे 29 marks वी आस है के 29 marks आ जानगे तां cut off तो अड़ी बंदी है ठारा पॉइंट चार इट मीज ठारा ही लग दे फिर वी 30 marks आंदे हन जेड़ी की 42% बंदे फिर वी ठारा मार्स ही बंदे हन ए टेबल तो अनू help कर रहा है क 30 marks ते तक बच्चे दे 18 marks ही maximum लग सकते हन जे कर उननी लग दे हन एथे त्यान दे न जे थे वी उननी लग दे हन ते 0.1 जड़ा है marks जादा ने जड़े करके normalization विच कट के उसनो 40% कर देता जाएगा सो ती marks दा मतलब है के ओधी 18 number ही internal assessment चो लगने चाहिए दे हन जान तुसी खुद teacher educator नो suggest करो होन एही टेबल नो extend कर दे हैं 51 ते रह रहा है 18 देखो कत्ती तक ठारा ही चल रहा है और बत्ती जान देने marks तुसी बत्ती तक जान दे हो फिर ए 19 retain रह देने होन एह assessment जेड़ी है के मेरे theory चो किने marks आ जानगे teacher educator ने जान तुसी जान दोना ने मिलके मिलके वाला best है decide कर दे हो कि मैं haustress देने haustress दे बेशते teacher educator देखता है कि किन्ने % एक gain कर सकता है बच्चा और किन्ने % loss हो सकता है जे कर इससे तरह त्यारी किती जावे जे कर marks जे कर पेपर attempt इससे तरह किता जावे मैं बार-बार दसरिया हाँ मैं पेपरान तो पहला याद करा ना मैं तान करवाद मा जे तुसी involved होंदे होई जे तुसी मिनू problem question दिन्दे होई दो चार बच्चे भी हों तो काफी ने फिर तो अनू मिल जाएगा तो त्यारी हों दिया है नेचुली एफ परसेंटेज तो अड़ी वाद दिया है मनलो अपनी सांच दे नाल बत्ती तो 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 अड़ असेस्मेंट दो वद देने इट भी जेते तीन वद वननाया उते गोर तो तो अड़ी तो अड़ी ट्वा ओक तो तो तौतल फाई तक हो सकते हों और जो आदे मार्क सी स तर्टी-फाइड रखना एक है चल रही है इस सेवन्टी वालवा जड़ा पेपर है टोटल 70 वाला पेपर है ओ चल दिया है ए 35 वाला हाफ वाला पेपर डेड़ गेंटे वाला पेपर नहीं है हुन है अगे 30 20 हो के 35 लग दे हन 35 देखो ते आना 35 6 7 जे लग दे हन ते इना दे इकी तक रटें रणगे जे इना दे बाई मार्क्स लगणगे ते माओ कटी जाएगी मैं यहीं दसना चाहरे हैं हां कि किसे विले मालो टीचर ने एक्सपेक्ट की था सिबाई लेकिन तो अड़े मार्क्स जड़े सी एदे तो पैंती तो चौंती रहागा है हाना सो तुसी आई कटके देड़े दे तो अड़े 50% कर दते जाने ने मार्क्स अगे चल देना टेबल देख लिए पर टेबल देख रहे हैं 38 और 39 ते 22 रेंदे ने 22 है और 40 और 41 ते रह रहेने 23, 72, 42, 43, 44 जे तुसी अन्ने मार्क्स लाके जान देख अन्नी रेंच तो अड़े 24 ही मैक्सिमम लग सकते है और 45 46 25 maximum लग सकते हन 47 48 40 47 48 26 लग सकतेने तुसी अपने टीचर एजुकेटर ना क्यों गुनाने देव युनिवस्टी वाले बच्चे नराज हो जांदेने नहीं नराज हो ना तुसी यह देखो के ओ उना ने तोड़ी मानलो 26 लगा देते सी बहुत अच्छा स्टूडेंट समझ के अच्छी लगा देते सी लेकिन तो अड़ा एक माक्स बाइचांस जाउन हो गया पेपर रॉंग जड़ा टीचर को है जड़ा तंग दिली वाला उदे को चलेगे कई वेक्टर हो सकते नहीं सो ओथे मारे गया यह रेंज तुसी डिसाइड करनी है कि मेरा पेपर एक्दादा की रख्या जावे यह बैटर है मेरे खल इस तो वद जड़े मतलब स्ताही तक पहुंचन दी संभावना चलो जे किसे नों है ता हो भी सकती है फिर है तो अड़ी यह रहा गया है ट्वंटी से फॉर्टी सेवन फॉर्टी एट ट्वंटी सिक्स रहेगी और फॉर्टी नाइ पंद्रा वाला जे टेबल देखना है ओवी देख लेने हां फिफ्टीन सॉरी जड़ा है थर्टी फाइव वाला ए सेवन्टी वाला से थर्टी फाइब चोजे तुसी गेन कर देओ किन्ने मानलोग थर्टी फाइब से चौदा गेन किते हैं फॉर्टी परसेंट बने हैं पा जिदर कर लिए हाँ आजा भी हाँ किया ना सेशनल ओके फिर जे तोडे 15 16 अ तक हैं राख सी चलंगे जिस तारां लग देखिर 10 आ सेफिर 10 आ सका देखिर थारां यह असको कि फिर 10 आ रहेंगे बारा मार्क्स 12 रिटेन रहेंगे और 24 26 तक तुसी जानने हो 26 तक जानने हो 27 तक 8 तक जानने हो इनने मार्क्स नहीं आंदे नार्मली 28 तक जानने हो 13 तक तुसी रिस्क जानना चाहिदा है इस तो वद्ध रिस्क नहीं लेना चाहिदा है इस बच्चे नों अंडरेस्टिमेट ही किता गया सी देट इस वाई किते ही असेस्मेंट कटी नहीं गई कटी नहीं गई लेकिन ये वद्ध मार्क्स ले गए है इटमेज ये अपने असेस्मेंट दे कुछ टेस्ट के प्रफॉर्म करके दे जिए विचोना दी हैंड्राइटिंग देखी जान्दी है क्वेश्चन दी स्पीड देखी जान्दी है कि फुल शीटों पर लेंदा है कि प्रेजेंटेशन अच्छी है ये टीचर सारा कुछ हाउस्टर से देख लेंदा है और उसनों पता लग जान्दा है कि फॉर्टी दे प्लस गेन कर लेगा तो नैचुली है कि उस पेपर चो असेस्मेंट जान किसे पेपर चो वद्ध या कट हुन दिया उस पेपर चो वद् चंगीत रहते आनल देखना जिसने वी असेस्मेंट लगाई है इस बच्चे नों ओवर और जनरलाइजड बिलो और एवरेज जाँ पूर मन्या गया है बैट इस वाई सब विचो ठारां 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 ये लोएस्ट असेस्मेंट है इमेंदास दुआ सारे चो ठार हूँ आ रहा है ट्वन्टी नाइंटीन मास का फरक आ रहा है लेकिन असेस्मेंट कोई भी फरक नहीं है इटमीज एना टीचर्ग नों येश्टीचर बारे कोई बीश्थ असेसमेंट अंदाजा नहीं है कि कित्थे स्टेंड करता है ब्टेट इस वाई इला इस फार्मूला जाएगी दूसरा तुसी प्रैक्टिकल चो डरे हो इसी जड़े लोग ओ डरन दी ज़रूरत नहीं है मैं दूसरा के इस भी डिसकस कर दा हां टॉप परदा एप पूर बचा सी एह उन टॉप परदार डिसकस कर दा है पहला एदस दमा के जड़े प्रैक्टिकल चो नॉर्मली सब्सक्राइब करें दूसरा प्रैक्टिकल चोंगरों दी कोई वी जरूरत नहीं है हाँ तोड़ी टीचर ना बढ़ी के इस तरह है उसते डिपेंड करता है इस तरह दा डिफरेंज भी प्रैक्टिकल चोंगरों दी जरूरत नहीं है तुसी कित्थे थोड़ा जा कबराना नहीं है पर फेर भी क्योंकि बीएड दी मैं तो नुक्या मार्क्ष दी ओ नहीं है जॉब सेलेक्शन विच किते भी वेटेज नहीं है तैट इस वाइक अब रहूंद जरूरत नहीं है पर फिर भी तुसी टेंशन नो मैनेज क्योंकि सभी आदत बनी हो यह आसी अपने मार्क्स ना जोड़ दी हां अपने मार्क्स भी मैं तौन ना शेर करांगा हुन मैं टॉप पर दा डिसकूस करना लगा हां एक टॉप पर ले ज्यादा सेंस्टिव हुन देहन टॉप पर दा है ओके इस नो नीचे कर ला पहला पर है देखो टॉप पर नूँ टॉप पर नूँ भी ज्या घ्रीएशन है देखो रिसर्चर डाटा अनलसिस इसतर हो जन्दा इस तो पता लाग जन्दा इते 25 26 लाये हां 25 लगाये हां इत्थे 12 लगाये हां इत्थे 13 लगाये हां वे डिशन है ना सो ले ऑग वस गेन विच इना दे 25 और 20 पर सेंट तो जडि रेंज है वदी नहीं है तो यह परसेंटेज जो कड़ोगे हो परसेंटेज दा डिफरेंट जिड़ा है वी परसेंट तो कट है यह नहीं कटी गई हाना हाला कि बच्चे ने बहुत अच्छे गेंग कर ले हैं होन की है कि एदर भी 25 लगे हो इसी ए जड़े टीचर्स तो मैं डाडा जटो लिया है ए 25 करफनी लगे हो इसी असेस्मेंट फॉर लर्नि एने विची बच्चे दे 2 मार्क्स कट गए हैं महलो 46 ओले जांदा 45 श transfillा 알려ंदा ते ओधे किनने लिए रचेंटेंट थाइब लग्गी 25 रचेंट रहने सी क्योंकि ओद बच्चे दा किया दो मांक्स कट गए हाना एक दो मांक्स कटनाल एह है परसेंटेज थे एस परसेंटेज विच जड़ा गैप सी यह वी परसेंट तो वद गया ओके एक अट गए और कटन दे नाल के दे विच्छ है ए फॉटी फोर विच्छ ते ए जड़े पच्ची लगए हुए सी यह कॉलज ने इनने लगाए हुए सी नॉर्मलाइजेशन की होया उसनों कटके 44 जिनने प्रसेंट बंदे हैं उदे एकुल कर देता गया ओ बन गए उननी इट मींज की होया 25 तो कटके 90 मार्क्स रह गए 6 मार्क्स कटे गए हुए मैं किसला दे रहे हैं तुसी नॉर्मली जे रिटेन रखना है इट अपर ली ते हा कटवर्दी कटी जान दिया जातों प्रावाई नहीं कर दे होना फिर जुरूरत भी नहीं है अच्छा असेस्मेंट फॉर लर्निंग दे विच होन की होना चाहिए था सी कि इस पेपर थोड़ी जी मेनत रखनी चाहिए थी मैं क्यों इस चिफेल होई कटेकियों इस ते स्या जावे के इस में मैडम वीख हां ते पच्ची दिव जाए पहला है चौवी लगा लए जान दे जी ट्वंटी फोर लगे हुंदे ते चिताली आए हुंदे ते छे कटने सी होने ए उनने दे उनने ही रह जाने सी ठीक सो एथे नुकता की बंदा है तुसी सेल्फ असेस् सेल्फ असेस्मेंट है सब तो ज्यादा जरूरी हाउस टेस्ट है और हाउस टेस्ट विच्चे तो आड़ी हैंड राइटिंग स्पीड प्रेजेंटेशने टीचर चेक करें उस तो बाद हो यह अंदाजा ले जागा कि फाइनल विच्च तुसी केस पेपर चे किने मताबक तो अड़े ठारा पंद्रा प्रसेंट वदा के एथे असेस्मेंट लगाई जावे बाकी पिप्रन चो देखो पंताली ने त्यान नल देखो तो आड़े सामने फेक्टर आ गया इसनो मैं रिमूव कर दवां वेरी गुड सोनिया थैंक यू ए देखो एक मार्क्स कट फर्क है उननी पर संदा फर्क है एंदि इथे रिटेंऄ रैगा है ठीक एन अचब्राव दो इस लिने एफट नम absolumentया रहीınız बारा भा इस फे शायद सी इथे ठाई है ज्यादा गेन कर लें तेरां भी है डिफरेंस जड़ा है वी प्रसेंट तो कट है that is why अगे मैं तो डिनाल कोई गजट डिसकस करांगा जरूर हो जरूर देखना उस तो यह चीव हो जाएगा पता लग जाएगा केड़े परचे किते स्टेंड करदा है रिजल्ट तो मैं केड़े परचे ज्यादा त्याम देना है टीटी नाल भी जुड़ जाएगा और तो अड़ी जड़े है असेस्मेंट जड़ी है मैं एक वीडियो बनाई सी जचे लिख्या सी के स्टार्ट फ्रॉम एंड एंड जो तो तुसी कोई कोर्स देखना है कि मैं में इंग्लिश है किसी उनिवस्टी तो करां पहला उदा गजट देखो वोदियां बुक्स देखो असले बस देखो असी वैसी कर देया स्लेक्ट ग जादा थिया रखना है ऐसे परेंच मार्णा कर देखन्ट और टी टीवी जो भी बैडर माक्त स्लेके जा सब्लेकर और थैंक यू झाल झाल